Friend welcome to my channel. अपने लोग कल पढ़ रहे थे इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग के बारे में, जहां तक अपने लोग ने वोल्टेज को कवर किया था। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो मोटा मोटी देख लेते हैं कि बंद परिपथ का वोल्टेज कितना होता है। तो अठारह से चालीस वोल्ट और खुले परिपथ का चालीस से पंचानवे वोल्ट। ये सारा वोल्ट, ये सारा चीज़ अपने लोग कल बहुत अच्छे से कवर कर चुके थे। कहाँ तक? तो यहाँ तक कि आर्क वेल्डिंग का जो टेम्परेचर होता है छः से सात हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। अब यहाँ से आगे कंटिन्यू करते हैं अपने लोग। तो देखिए यहाँ पे जो है अब शुरू होता है, पॉइंट नंबर से शुरू करते हैं। इसके ऑपरेटर की सुरक्षा के लिए अर्थिंग की ज़रूरत होती है। इसके ऑपरेटर की सुरक्षा के लिए अर्थिंग की ज़रूरी होती है। देखिए ये आपने एक होता है अर्थ केबल, जो अर्थ किया जाता है, यहाँ पे आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। देखिए इसका जो मशीन है इसको अर्थ कर दिया जाता है ताकि करंट ना लगे, ठीक है। तो ऑपरेटर के सुरक्षा के लिए अर्थिंग की ज़रूरत होती है। और विद्युत धारा का परिपथ कार्यखंड की मोटाई पर निर्भर करता है। विद्युत धारा का परिमाण कार्यखंड की मोटाई पर निर्भर करता है। जैसे ये एक प्लेट लेते हैं और ये पतला प्लेट है तो इसमें कम विद्युत धारा देंगे, और ये ज़्यादा मोटा प्लेट रहेगा तो इसमें ज़्यादा विद्युत धारा देंगे। वही बात यहाँ पे कह रहा है। और नेक्स्ट पॉइंट है, यहाँ पे जो रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है, कौन रेक्टिफायर रहता है? तो सिलिकॉन कंट्रोलेड रेक्टिफायर। एसी को डीसी में बदलकर वेल्डिंग करते हैं। मान लीजिए हमको डीसी वेल्डिंग करना है तो डीसी वेल्डिंग करने के लिए यहाँ पे जिस हम लोग रेक्टिफायर का यूज करेंगे वो सिलिकॉन का रेक्टिफायर रहेगा। आज अपने लोग यहाँ पे थर्मिट थर्मिट वेल्डिंग करने वाले हैं कवर, और thermite welding generally railway track पे किया जाता है। तो चलिए इसके बारे में एक एक पॉइंट करके हम बात करते हैं। देखिए यहाँ पे जो ये रेलवे ट्रैक है इसको थर्मिट वेल्ड के मदद से जोड़ा गया है। तो इसके लिए हम देखते हैं और थर्मिट वेल्डिंग को पूरा एकदम अच्छे से कवर करेंगे। देखिए थर्मिट वेल्डिंग के द्वारा रेलवे ट्रैक को जोड़ा जाता है। ये कॉमन क्वेश्चन है, ये सबको आता है, लगभग आप लोग को पता होगा। नेक्स्ट है, थर्मिट वेल्डिंग ऐसी प्रक्रिया है जिसमें प्रक्रिया है जहां पर केमिकल रिएक्शन के द्वारा वेल्डिंग किया जाता है। देखिए सिल थर्मिट वेल्डिंग जो है ये अपना केमिकल रिएक्शन के द्वारा पूरा किया जाता है। थर्मिट वेल्डिंग में जो रासायनिक अभिक्रिया होता है आयरन ऑक्साइड और एल्युमिनियम के बीच में अपने लोग क्या करते हैं तो इसको रासायनिक अभिक्रिया कराते हैं। और ये जो है उष्माक्षेपी अभिक्रिया, जब ये अभिक्रिया हो जाता है तो क्या होता है तो इसमें उष्मा निकलता है, तो उष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाता है। ये देखिए ये होता कैसा है, मान लीजिए ये एक इस टाइप का है हॉपर और यहाँ पे इसका एक फाउंडेशन बनाया जाता है। और मान लीजिए इस पटरी को अपने लोग को वेल्डिंग करना है तो इसका फाउंडेशन बना देंगे। और यहाँ पे जो ये वाला भाग दिख रहा है इसमें आयरन ऑक्साइड का चूर्ण, आयरन ऑक्साइड और एल्युमिनियम रख देंगे। उसके बाद यहाँ पे केमिकल रिएक्शन होगा जिसके कारण उष्मा निकलेगी, और उष्मा निकलने के कारण यहाँ पे जो पटरी देख रहे हैं ये पटरी को वेल्ड होगा। सबसे पहले यहाँ पे किस टाइप का फाउंडेशन तैयार होगा, उसके बाद फाउंडेशन तैयार होने के बाद यहाँ पे इस टाइप का एक फाउंडेशन तैयार किए, ठीक है। फाउंडेशन जब तैयार कर लिए तो इसमें क्या रखेंगे, एल्युमिनियम रखेंगे और आयरन ऑक्साइड। आयरन ऑक्साइड मतलब लोहे के चूर्ण को आयरन ऑक्साइड कहते हैं। दोनों को रखने के बाद केमिकल रिएक्शन कराएंगे, जहाँ पे क्या होगा, हीट उत्पन्न होगा। तो आयरन ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड और एल्युमिनियम दोनों रहेगा, तो दोनों रहने के बाद केमिकल रिएक्शन होगा। तो इसमें क्या होगा, लोहा तो भारी होगा तो ये लोहा नीचे जाकर बैटरी के क्रैक को भरेगा और जो एल्युमिनियम है, एल्युमिनियम हल्का होने के कारण ये ऊपर निकल जाता है। इस टाइप से कुछ थर्मिट वेल्डिंग होता है, ये बार बार पूछा भी जाता है। अब देखिए तो यहाँ पे है थर्मिट वेल्डिंग में क्या-क्या उपयोग होता है उसके बारे में देखेंगे। तो थर्मिट वेल्डिंग में धातु पाउडर के रूप में, धातु पाउडर के रूप में लिए एल्युमिनियम तथा मैग्नीशियम लिया जाता है। और नेक्स्ट है धातुई ऑक्साइड के रूप में आयरन प्रयोग किया जाता है। देखिए यहाँ पे धातु पाउडर और धातुई ऑक्साइड कितना रहता है, धातु पाउडर, धातु पाउडर कितना रहता है, एक रहता है, और धातु ऑक्साइड कितना रहता है तो तीन रहता है, वन इस टू थ्री। यहाँ पे अगर ऑक्साइड बोले, ऑक्साइड बोले तो यहाँ पे आयरन ऑक्साइड लेते हैं, और धातुई पाउडर बोले तो यहाँ पे क्या लेते हैं, एल्युमिनियम लेते हैं। इस दोनों को मिलाकर क्या करते हैं तो रिएक्शन कराते हैं। यहाँ पे देखिए जैसे यहाँ पे दिया है कि धातुई पाउडर मतलब कितना लेते हैं, पच्चीस ग्राम, तो धातुई ऑक्साइड कितना लेते हैं, पचहत्तर परसेंट, सॉरी अगर पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट धातुई ऑक्साइड है तो पच्चीस परसेंट धातुई पाउडर लेते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट है इलेक्ट्रोड के बारे में पढ़ेंगे। थर्मिट वेल्डिंग आपका कंप्लीट हो गया क्योंकि ये क्रैश कोर्स चल रहा है। उसके बाद है इलेक्ट्रोड के बारे में। तो आर्क वेल्डिंग में इलेक्ट्रोड का कार्य विद्युत धारा को कार्यखंड तक पहुंचाने के लिए करते हैं। आर्क वेल्डिंग करते हैं, ये मान लीजिए मेरा ट्रांसफार्मर है, इसको वेल्ड करना है तो इलेक्ट्रोड है, तो ये मेरा इलेक्ट्रोड होल्डर है, ठीक है, और यहाँ पे एक इलेक्ट्रोड है और इसको अर्थ किए हुए यहाँ से अर्थ क्लैंप की मदद से। तो ये क्या करता है, तो इलेक्ट्रोड क्या करता है, इलेक्ट्रोड का कार्य विद्युत धारा को कार्यखंड तक पहुंचाना। ये इलेक्ट्रोड इसमें टच करेगा तो कार्यखंड तक विद्युत धारा पहुंचेगा, यही बात इसमें कह रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है वेल्डिंग का इलेक्ट्रोड खर्च भी हो सकता है और नहीं भी। देखिए इलेक्ट्रोड दो प्रकार के होते हैं, एक कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड एगो नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड। जो टंगस्टन का इलेक्ट्रोड होता है वो नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड में आता है। जैसे टीआईजी वेल्डिंग करते हैं, टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग, तो वहाँ पे इलेक्ट्रोड खर्च नहीं होता है, उसको नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड कहते हैं। लेकिन एसी या डीसी आर्क वेल्डिंग यूज करते हैं तो वहाँ पर अपने लोग कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड को यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रोड का आकार ज्ञात करने के लिए उसके कोर वायर के व्यास से, व्यास से देखिए जैसे ये इलेक्ट्रोड है, ठीक है, ये इलेक्ट्रोड है, ये इलेक्ट्रोड बनाए और इसके ऊपर क्या होता है, फ्लक्स का कोटेड होता है और बिना कोटेड भी होता है। तो मान लीजिए फ्लक्स कोटेड इलेक्ट्रोड है, इसके ऊपर फ्लक्स को की कोटिंग की हुई है, तो इसका जो आकार कैसे निर्धारित करेंगे, ये जो देख रहे हैं आप, इसका ये कोर वायर, इसके व्यास से इसका इलेक्ट्रोड का साइज निर्धारित किया जाता है। इलेक्ट्रोड जो बनता है स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड आकार कितना होता है, तीन सौ से साढ़े चार सौ एम एम के बीच में इलेक्ट्रोड का स्टैंडर्ड आकार होता है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रोड के खर्च के आधार पर आर्क दो प्रकार के होते हैं। पहला non consumable, non consumable electrode. Electrode के इलेक्ट्रोड के खर्च के आधार पर वेल्डिंग दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन? नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड, एक होता है कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड। तो नॉन कंज्यूमेबल देखिए, तो नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड जो है कौन कौन से वेल्डिंग में नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड का प्रयोग किया जाता है? तो सबसे पहला TIG welding, tungsten inert gas welding, और नेक्स्ट है प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग, और नेक्स्ट है argon arc welding. Argon arc welding का प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है, लेकिन टीआईजी वेल्डिंग और प्लाज्मा वेल्डिंग ये दोनों का उपयोग करते हैं। और एल्युमिनियम का चादर पर सिर्फ टीआईजी वेल्डिंग किया जा सकता है, ठीक है। एल्युमिनियम के चादर पर कौन सा वेल्डिंग किया जाता है? तो टीआईजी वेल्डिंग किया जाता है। और एक होता है प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग। आपसे पूछेगा कि नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड, जैसे वो दे देगा कि प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग, और इसमें पूछेगा इलेक्ट्रोड का कंज्यूम होता है या नहीं होता है, तो ये नॉन कंज्यूमेबल है तो इसमें इलेक्ट्रोड का कंज्यूम नहीं होगा। नेक्स्ट यहाँ पे चलिए देखते हैं अब, तो यहाँ पे आते हैं और नेक्स्ट है कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड, ठीक है। कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड खर्च हो, जिसमें इलेक्ट्रोड नहीं खर्च हो नॉन कंज्यूमेबल, जिसमें इलेक्ट्रोड खर्च हो तो कंज्यूमेबल। देखिए कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड में कौन कौन वेल्डिंग है? MIG welding, metal inert gas welding इसको बोलते हैं, और इसके बाद है submerge arc welding, flux coated arc welding, shielding arc welding, electroslag welding, ठीक है। ये जो तीन को प्रक्रिया आपको देख रहा है यहाँ से यहाँ तक, flux coated arc welding, shielding arc welding और इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग, ये तीनों वेल्डिंग का प्रयोग लगभग ना के बराबर होता है। ज़्यादातर जो यूज में आता है वो एमआईजी वेल्डिंग होता है, मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग और सबमर्ज आर्क वेल्डिंग, ये दो वेल्डिंग का ज़्यादा यूज करते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए सबसे पहला पॉइंट है नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड खर्च नहीं होता है। अब यहाँ पे टीआईजी वेल्डिंग से स्टार्ट करेंगे, एक एक डिटेल में चलते हैं जिस जिसका यूज है। तो टीआईजी वेल्डिंग का दूसरा नाम क्या है? टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग या टंगस्ट गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग। इसका दो नाम है, टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग या गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग। तो देखिए इसमें शील्डिंग गैस का प्रयोग किया जाता है, टीआईजी वेल्डिंग में शील्डिंग गैस का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए ये आपका क्या है, टीआईजी वेल्डिंग है, ठीक है। तो ये यहाँ से क्या करता है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसको शील्डिंग गैस यहाँ के मदद से भेजते हैं और ये आपका फीलर रॉड अलग से रहता है और इसको अपने लोग वेल्ड कर रहे हैं। तो नेक्स्ट है अपने लोग इसको पॉइंट बाय पॉइंट देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है टीआईजी वेल्डिंग में एसी और डीसी दोनों का प्रयोग होता है। टीआईजी वेल्डिंग में एसी करंट से भी कर सकते हैं और डीसी करंट से भी कर सकते हैं। और शील्डिंग गैस के रूप में किसको लेते हैं, आर्गन और हीलियम को, जो क्या है, निष्क्रिय गैस है। आर्गन और हीलियम निष्क्रिय गैस है। और देखिए पूछेगा टीआईजी वेल्डिंग में किस गैस का उपयोग शील्डिंग गैस के रूप में करते हैं, तो आर्गन और हीलियम दोनों में से कुछ ले सकते हैं या इसका मिश्रण भी ले सकते हैं, आर्गन और हीलियम का मिश्रण का भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है सील्डिंग गैस वेल्डिंग को वातावरण की अशुद्धि से बचाता है। ये जो सील्डिंग करता है गैस वेल्डिंग में, ये क्या करता है, वातावरण की अशुद्धि से बचाता है, मतलब ऑक्सीडाइजिंग होने से बचाता है। नेक्स्ट है, इसका प्रयोग एल्युमिनियम में सर्वाधिक किया जाता है। कहने का मतलब है टीआईजी वेल्डिंग का जो उपयोग है एल्युमिनियम में सबसे ज़्यादा किया जाता है। इसमें इलेक्ट्रोड होल्डर तथा वर्क पीस के बीच लगभग 60 से 70 डिग्री का कोण बनता है। इलेक्ट्रोड होल्डर और वर्क पीस के बीच लगभग 60 से 70 डिग्री का कोण बनता है। इलेक्ट्रोड होल्डर और वर्क पीस के बीच लगभग 60 से 70 डिग्री का कोण बनता है। जैसे मान लीजिए मेरा वर्क पीस है और ये मेरा इलेक्ट्रोड, अगर ये मेरा इलेक्ट्रोड होल्डर हो गया तो इस दोनों के बीच का जो कोण रहेगा वो कितना रहेगा, 60 से 70 डिग्री का कोण रहेगा। अगला है प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग। तो ये आपको प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग का फिगर दिख रहा होगा यहाँ पे, अगर आप लोग देख पा रहे हैं तो। तो चलिए इसके बारे में एक एक पॉइंट के बारे में जानते हैं। देखिए, पदार्थ की पांच अवस्था होती है, ठोस, द्रव, गैस, प्लाज्मा और बीईसी, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। तो देखिए यहाँ पे प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग जो होता है, प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग में डीसी विद्युत धारा का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे एसी का नहीं प्रयोग करते, सिर्फ डीसी का प्रयोग करते हैं। और नेक्स्ट है, पदार्थ की चौथी अवस्था होती है, पदार्थ की चौथी अवस्था होती है प्लाज्मा। और है सूर्य और तारे की ऊर्जा प्लाज्मा अवस्था के कारण होती है। सूर्य और तारे में ऊर्जा प्लाज्मा अवस्था के कारण होती है। और प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग में सिर्फ डीसी विद्युत धारा का प्रयोग किया जाता है, यहाँ पे एसी का प्रयोग नहीं करते। और ये पदार्थ की चौथी अवस्था होती है। मैं एक बार इसको फिर से टीआईजी वेल्डिंग को देखने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि ये ज़्यादा पूछा जाता है, इसलिए लगभग हर एग्जाम में आपको एक से दो क्वेश्चन मिल जाएगा। टीआईजी वेल्डिंग का दूसरा नाम क्या है? टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग या गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग, ठीक है। इसमें सील्डिंग गैस का प्रयोग करते हैं और सील्डिंग गैस के रूप में किसे लेते हैं? आर्गन और हीलियम को लेते हैं। इसमें एसी और डीसी दोनों धारा का प्रयोग करते हैं। सील्डिंग गैस क्या करता है? वातावरण की अशुद्धि से बचाता है। इसका प्रयोग एल्युमिनियम के वेल्डिंग के लिए सबसे अधिक किया जाता है। टीआईजी वेल्डिंग का प्रयोग एल्युमिनियम के वेल्डिंग के लिए सबसे ज़्यादा करते हैं। और ये जो इलेक्ट्रोड होल्डर होता है, इलेक्ट्रोड होल्डर और वर्क पीस के बीच 60 से 70 डिग्री का एंगल बनता है, किसमें? तो टीआईजी वेल्डिंग में। और नेक्स्ट प्लाज्मा वेल्डिंग को कल हम अच्छे से कवर करने वाले हैं। Thank you for watching this my video. Video अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल।